Hello everyone, this is sci-co. आज की क्लास में हम Reproductive Health, फैमिली प्लानिंग और कॉन्ट्रासेप्टिव्स के मेथड के बारे में पढ़ेंगे। जनन स्वास्थ्य, परिवार नियोजन और गर्भ निरोधक के उपाय। जनन स्वास्थ्य मतलब कि फीमेल का, अ, कोई भी फीमेल जो रिप्रोड्यूस करती है या फिर कोई भी मेल जो प्रोडक्शन कर सकता है किसी भी जनरेशन का, उसकी जो सेक्सुअल या फिर Reproductive Health होगी उसको हम Reproductive Health बोलेंगे, ठीक है। Reproductive Health का मतलब क्या होगा कि कोई भी मैन या फिर वुमेन अपनी जो जनरेशन है वो कितनी अच्छी उत्पन्न कर रही है और उसका खुद का हेल्थ कैसा है, उस सबको हम किसके अंदर पढ़ेंगे, Reproductive Health के अंदर, ठीक है। अगर हम कॉन्ट्रासेप्टिव्स मेथड की बात करें कि कॉन्ट्रासेप्टिव्स मेथड होते क्या है या फैमिली प्लानिंग होती क्या है। फैमिली प्लानिंग मतलब कि कोई भी ऐसे उपाय जिससे हम क्या है अपनी पॉपुलेशन को कम कर रहे हैं या फिर अनवांटेड प्रेगनेंसी या गर्भ के निरोध के लिए कोई भी उपाय कर रहे हैं उसको हम कॉन्ट्रासेप्टिव्स मेथड या फैमिली प्लानिंग मेथड्स बोलेंगे, ठीक है। अब फैमिली Reproductive Health क्या थी, पहले के टाइम पे बहुत ज़्यादा मेजर पॉपुले मतलब मेजर कंसर्न था या फिर मेजर प्रॉब्लम थी, क्योंकि पहले हमारे पास इतनी एडवांस्ड टेक्नोलॉजी नहीं थी, लोग अनएजुकेटेड थे और जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स के मेथड थे वो भी हमारे पास अवेलेबल नहीं थे और अवेलेबल थे भी तो लोगों को उनके बारे में पता नहीं था, ठीक है। तो इसके कारण क्या हो रहा था, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट और जो, अ, फीटल मॉर्टेलिटी रेट है यानी कि शिशु मृत्यु दर, ये बढ़ती जा रही थी, ठीक है। तो इसके लिए हमने क्या किया, बहुत सारी प्रोग्राम्स लाए, बहुत सारे, अ, ऐसे या फिर मेथड लेके आए जिससे क्या है पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सके, साथ साथ जो मदर और बच्चे की है उसकी हेल्थ को प्रमोट किया जा सके। और इसके लिए हमने क्या करा, बहुत सारी कुछ स्ट्रेटजी बनाई या फिर कार्यनीति बनाई। अब इंडिया क्या था, एक ऐसी कंट्री था, ये पहला स्टेट था जिसने फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम को फर्स्ट इंट्रोड्यूस किया 1951 में, ठीक है। उसके बाद नेशनल फैमिली, अ, प्लानिंग जो प्रोग्राम था वो इम्प्लीमेंट कब हो गया, 1992 में, ठीक है। व-, जो इंडियन गवर्नमेंट थी उसने 1951 में इसको प्र-, अ, इस पैकेज को, जो फैमिली प्लानिंग का पैकेज था उसको इंट-, इंट्रोड्यूस तो कर दिया, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन कब शुरू हुआ, 1952 में। और जो ये ना-, नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम था ये किसके अंडर वर्क करता था, RCH, reproductive health and care के अंदर काम करता था, जिसको हम हिंदी में जनन एवं बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम भी बोलते हैं, ठीक है। इसका जो मेन एम्फेसिस था वो क्या था कि जितनी भी मृत्यु दर हो रही है, शिशु मृत्यु दर बढ़ रही है, उसको कम करना। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, हमारे पास इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी आ गई कि जो म-, मातृ शिशु दर थी और शिशु मृत्यु दर थी वो कम होती गई, ठीक है। इसके कारण क्या हुआ, पॉ-, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन यानी कि जनसंख्या में बहुत ज़्यादा वृद्धि होने लग गई, ठीक है। तो उसके बाद क्या किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 1976 में नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी लॉन्च की, जिसमें क्या करा, मैरिज की लाइफ को बढ़ा दिया गया, ठीक है। अब उसके बाद नेशनल पॉपुलेशन टू, अ, पॉ-, पॉपुलेशन पॉलिसी 2000 आई। इस टाइम पे क्या थी, जो इंडिया की पॉपुलेशन थी वो 6 अरब हो गई। तो इसका जो मेन एम था वो क्या था, पहला बच्चा देर से, दूसरा जल्द नहीं और तीसरा कभी नहीं। मतलब कि इन्होंने क्या प्रमोट किया, टू चाइल्ड्स नॉर्म को प्रमोट किया कि सिर्फ 2 ही बच्चे होने चाहिए, तीसरा नहीं होना चाहिए। और उसके लिए क्या करा, बहुत सारे सेक्स एजुकेशन दी और आईईसी की जो टेक्नोलॉजी थी उसको प्रमोट किया गया, ठीक है, लोगों को एजुकेट किया गया और उनको कॉन्ट्रासेप्टिव्स या फिर जनन स्वास्थ्य उसके महत्व के बारे में बताया गया, ठीक है। अगर हम एलिजिबल कपल की बात करें तो एलिजिबल कपल कौन से होते हैं, जिनकी एज पंद्रह से फोर्टी फाइव, मतलब कि ये क्या है, रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। जो भी कपल रिप्रोड्यूस कर सकते हैं उसको हम क्या बोलेंगे, एलिजिबल कपल। और फिर आ जाता है एक टारगेट कपल। टारगेट कपल का मतलब क्या है कि हम किन लोगों को टारगेट करेंगे कि वो कॉन्ट्रासेप्टिव्स के मेथड यूज़ करें। हम उन्हीं लोगों को टारगेट करेंगे जिनके दो बच्चे हैं पहले से और अब क्या है तीसरा बच्चा नहीं चाहते, या फिर क्योंकि हमारा जो मेन एम था वो क्या था, टू चाइल्ड इनफ, मतलब कि दो बच्चे बहुत हैं, ठीक है। तो उनके उनको हम क्या बोलेंगे, टारगेट कपल। वो हमारे मेन टारगेट कपल हो जाते हैं जिनको हम कॉन्ट्रासेप्टिव्स के मेथड्स के बारे में बताएंगे और उनको एजुकेट करेंगे कि वो क्या है इन मेथड्स को यूज़ करें। अब जो ये Reproductive Health था उसकी प्रॉब्लम थी, उसको प्रमोट या उसकी स्ट्रेटजी को प्रमोट करने के लिए कौन-कौन सी कार्यनीति अपनाई गई, ठीक है। सबसे पहले आईईसी। आईईसी का मतलब क्या था, लोगों को इन्फॉर्मेशन दी गई, उनको एजुकेट किया गया और कम्युनिकेशन किया गया, ठीक है। किसके थ्रू, टीवी, न्यूज़पेपर, रेडियो में क्या है कॉन्ट्रासेप्टिव्स के मेथड के बारे में बताया गया, जिससे क्या था जो लोग थे उनमें जो भी मिथ्स थे या स्टिग्मा था वो रिड्यूस किया गया। फिर सेक्स एजुकेशन दी गई स्कूलों में, A N C, P N C education, antenatal mother को और जो पोस्टनेटल मदर था उनको एजुकेट किया गया। साथ में जो फीमेल सेक्स डिटर्मिनेशन था उसको भी इनहिबिट कर दिया गया, ठीक है। और सिर्फ लीगल MTP यानी कि लीगल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी को ही प्रमोट किया गया। इसमें फिर वैक्सीनेशन वगैरह को प्रमोट किया गया, STD को प्रिवेंट, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ था उनको प्रिवेंट किया गया और साथ में दो तीन एडवांस टेस्ट, टेस्टिंग भी लाई गई, जैसे कि एमनियोसिंथेसिस, यूएसजी, ठीक है। एमनियोसिंथेसिस क्या होता है? एमनियोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसीजर होता है जो चौदह वीक, जब कोई भी प्रेग्नेंट चौदह वीक प्रेग्नेंट होती है तो तब ये एक टेस्ट किया जाता है जिसमें हम क्या करते हैं, जो एमनियोटिक फ्लूइड होता है ना उसका सैंपल लेते हैं और सैंपल लेके उसको टेस्ट करते हैं, ठीक है। अब इस फ्लूइड से या इस टेस्ट से होता क्या है, अगर बेबी में कोई भी कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटी है, जैसे कि हार्ट, हार्ट डिफेक्ट है या फिर उसे कोई टर्न जेनेटिक कंडीशन है या फिर जेनेटिक डिजीज़ है, ठीक है, या फिर स्पाइना बाइफिडा है, वो क्या है अर्ली डिटेक्ट कर लेंगे, जल्दी से जल्दी डिटेक्ट करेंगे और उसको फीटस में ही उसका ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर देंगे या फिर उसको MTP के थ्रू बच्चे को बाहर निकाल देंगे, टर्मिनेट कर देंगे। तो ये क्या था, एमनियोसिंथेसिस। लेकिन एमनियोसिंथेसिस का जो मिसयूज़ भी किया गया और इसका मिसयूज़ किस में किया गया, सेक्स डिटर्मिनेशन में, क्योंकि एमनियोसिंथेसिस से क्या है, एमनियोसिंथेसिस में क्या करते हैं हम एमनियोटिक फ्लूइड जब बेबी वॉर्म में होता है ना तो हम एमनियोटिक फ्लूइड का कुछ सैंपल लेते हैं, ठीक है, एमनियोटिक सेक्स से। और ये एमनियोटिक सेक्स या एमनियोटिक फ्लूइड क्या होते हैं, भ्रूण कोशिका जो एम्ब्रियो होता है उसी की जो वेस्ट सेल्स होती है वो होती है। वहाँ से हमने सैंपल लिया, सैंपल को टेस्ट किया और इस टेस्ट का हम यूज़ करते हैं अगर फीटस में कोई भी कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटी जो बाय बर्थ प्रेजेंट है, या बाय बर्थ बोल रही हूँ मतलब वॉर्म से ही, मदर के वॉर्म से ही उसमें प्रेजेंट है, जैसे कि कंजेनाइटल हार्ट डिफेक्ट हो गए, स्पाइन बायफिडा हो गया या हाइड्रोसील हो गया, ये कंडीशन है तो उसको क्या है हम पहले से ही डिटेक्ट कर लेंगे और उसका ट्रीटमेंट वॉर्म में ही कर देंगे। और लेकिन इसका जो यूज़ था एक, उसका यूज़ हम सेक्स डिटर्मिनेशन में भी करते हैं, तो इसका क्या है इलीगल यूज़ भी होने लग गया सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए, ठीक है। अब इसका यूज़ हम डाउन सिंड्रोम, ट्राइसोमी में भी कर सकते हैं, कोई कंजेनाइटल या फिर जीन मतलब जीन से रिलेटेड कोई डिजीज़ है उसमें भी करते हैं। और टर्नर सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम को हम ट्राइसोमी 21 बोलते हैं, जो 21 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स है उसमें एबनॉर्मलिटी हो जाती है, डिलीटेशन हो जाता है। फिर आ गया अल्ट्रासाउंड, ठीक है। अल्ट्रासाउंड भी हम क्या है यूज़ करते हैं। अल्ट्रासाउंड में क्या है, हम जो साउंड वेव्स होती है, साउंड वेव्स की हेल्प के थ्रू हम क्या है फीटस के पार्ट की फ़ोटोज़ लेते हैं, ठीक है, और पता लगाते हैं कि इसका पर्टिकुलर पार्ट अच्छे से बना है या नहीं बना है, जो ऑर्गेनोजेनेसिस है वो अच्छे से हुआ है या नहीं हुआ है, उसको फाइंड आउट कर लेते हैं अर्ली, ठीक है। तो ये क्या थी, कुछ कार्यनीति थी या फिर कुछ स्ट्रेटेजी थी जो हमने यूज़ की जो फैमिली प्लानिंग या फिर पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की जो प्रॉब्लम थी उसको रिसॉल्व करने के लिए, ठीक है, या जनन स्वास्थ्य को प्रमोट करने के लिए। फिर नेक्स्ट है फैमिली प्लानिंग और कॉन्ट्रासेप्टिव्स के मेथड, ठीक है। कॉन्ट्रासेप्टिव्स के जो मेथड है वो आप डिले प्रेगनेंसी के लिए यूज़ करते हैं कि प्रेगनेंसी को डिले। अब जो फैमिली प्लानिंग है ना ये एक वाइडर पैकेज है, ठीक है। वाइडर पैकेज का मतलब इसमें बहुत सारे ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है और आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने आपको बताई दिया कि national family planning programme RCH के अंदर आया था और 1952 में लॉन्च हुआ था और इसका जो स्लोगन था वो क्या था, सन और डॉटर विल बी इक्वल या विल बी सेम, ठीक है। और जो ये नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी होती है ना, ये टारगेट किसको करती है या फिर किस बेनिफिशरी कौन है इसके, एलिजिबल कपल, ठीक है, जिनकी एज 15 से 45। और इसका क्या है, एक रेड कलर का ट्रायंगल, इसका जो सिंबल होता है वो रेड कलर का ट्रायंगल होता है और इसमें तीन ह्यूमन बीइंग बने होते हैं, एक मेल एक फीमेल और एक उनका हेल्दी चाइल्ड। तो ये क्या है, सिंबल है इसका फैमिली प्लानिंग का। फिर आ जाता है नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी, ये 2000 मैंने आपको पहले ही डिस्कस, डिस्कस कर दिया। और अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में एलिजिबल कपल कितने हैं, 150 से 180 पर थाउजेंड पॉपुलेशन में हमारे पास एलिजिबल कपल है, ठीक है। अब आ जाते हैं हम मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव्स, निरोध के कौन-कौन से मेथड्स होते हैं। तो टू टाइप्स के होता है, पहला है टेम्परेरी, दूसरा होता है परमानेंट या फिर स्टाइल स्टाइलाइजेशन, ठीक है। अगर टेम्परेरी मेथड की बात करें तो इसमें नेचुरल मेथड आ जाते हैं, बैरियर, आईयूडीज, हार्मोन मेथड, ठीक है।
अगर परमानेंट की बात करें तो इसमें मेल और फीमेल में अलग अलग होता है, मेल में वसेक्टमी और फीमेल में ट्यूबेक्टमी। अब एक बार हम डिटेल में इन सबको पढ़ेंगे। मेथड्स को डिस्कस करने से पहले पर्ल इंडेक्स के बारे में पढ़ लेते हैं। पर्ल इंडेक्स क्या होता है? एक ऐसा रेटिंग स्केल स्केल होता है, ये एक ऐसा टूल है जिससे हम कहें कॉन्ट्रासेप्टिव्स मेथड की इफिशिएंसी की वो कितना इफेक्टिव है या फिर कितना फेलियर है उसको निकालते हैं। तो इसमें क्या है, नंबर ऑफ, इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, number of accidental pregnancy. Accidental का मतलब जो अनवांटेड प्रेगनेंसी होगी उसको हम इंटू करेंगे 1200 से। उसके बाद नंबर ऑफ कपल ऑब्जर्व किए, हमने कितने कपल ऑब्जर्व किए, into number of month that person use contraceptives, कितने लोग कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज़ कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए एक्सीडेंटल कपल हमारे पास 12 है, हमने ट्वेल्व हंड्रेड से इंटू कर दी और नंबर ऑफ कपल ऑब्जर्व कर रहे हैं हम 100, ठीक है, 100 में ही निकालते हैं ना हम, ठीक है। उसके बाद मंथ में कितने हुए, 24, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो पर्ल इंडेक्स कितना आ गया, 10। रेटिंग में अगर क्या है पर्ल इंडेक्स लेसर देन 10 है तो हाईली इफेक्टिव होगा, अगर ग्रेटर देन 20 है तो जो इसकी इफिशिएंसी होगी बहुत ज़्यादा लो होगी। मैंने आपको पहले ही बताया जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स या फैमिली प्लानिंग है ये वाइडर पैकेज है, यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, कैफेटेरिया, बास्केट ऑफ ऑप्शन। यहाँ पे क्या है, बहुत सारे चॉइस है कॉन्ट्रासेप्टिव्स के कपल्स के लिए, वो कोई सा भी कॉन्ट्रासेप्टिव्स का मेथड यूज़ कर सकते हैं। अब अगर नेचुरल मेथड की बात करें तो उनका पर्ल इंडेक्स 24 टू 25 होगा, मेल कॉन्डम का 15%, फीमेल का 21, डायफ्राम का 16, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स का 0.1, वसेक्टमी का 0.12 के समथिंग होता है और ट्यूबेक्टमी का 0.15, ठीक है। जितना कम पर्ल इंडेक्स होगा उतना ही ज़्यादा वो इफेक्टिव होगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं नेचुरल मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव्स, ठीक है। सबसे पहला आ जाता है रिदमिक मेथड, ठीक है। रिदमिक मेथड को हम कैलेंडर मेथड या सेफ पीरियड भी बोलते हैं, जिसको हम आवधिक संयम भी बोलते हैं। ये सबसे पहले जो ओरिजिनेट किया था ओरिगो ने किया था 1930 में। जब फीमेल को मेंसेस होता है तो दसवें दिन से, मेंसेस के दसवें दिन से इक्कीसवें दिन तक क्या है सेक्स नहीं करना होता है, क्योंकि इस टाइम पे क्या है फीमेल का हाईली फर्टाइल पीरियड चल रहा होता है। इसके बाद का जो पीरियड होगा यानी कि 22 दिन से 28 दिन का, ये वाला सेफ पीरियड होता है। अगर इस टाइम पे सेक्स करेंगे या फिर इंटरकोर्स करेंगे तो उस टाइम पे कंसेप्शन के चांस ज़ीरो होते हैं, ठीक है। तो इसको बोलेंगे हम रिदमिक मेथड या फिर सेफ मेथड, सेफ पीरियड, ठीक है। फिर नेक्स्ट होता है सर्वाइकल म्यूकस या फिर बिलिंग मेथड। सर्वाइकल म्यूकस का मतलब होता है ड्यूरिंग सेफ पीरियड, मतलब कि यानी कि जब रिदमिक पीरियड चल रहा होता है तो उस टाइम पे क्या होता है सर्वाइकल म्यूकस बहुत ज़्यादा थिक होता है, ठीक है। तो इसके कारण और उस पर क्या है जो प्रोजेस्ट्रॉन होता है उसका लेवल भी हाई होता है, तो कंसेप्शन के चांस भी कम हो जाते हैं। जबकि जो अनसेफ पीरियड होता है उसमें उस उस टाइम पे ओस्ट्रोजन का लेवल इंक्रीज होता है, तो जो म्यूकस पर है वो बहुत ज़्यादा वाटर और स्लिपरी होता है, तो उसमें क्या है स्पर्म की जो मोटिलिटी होती है वो भी ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये क्या आता है अनसेफ पीरियड होता है।
अब नेक्स्ट आ जाता है बेसल बॉडी टेम्परेचर, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, थर्मोजेनिक इफेक्ट होता है प्रोजेस्ट्रॉन का, ठीक है। जब बॉडी का टेम्परेचर कभी कभी क्या होता है, बेसल बॉडी टेम्परेचर इंक्रीज रहता है, यानी कि कितना 0.5 के समथिंग होगा, तो उस टाइम पे क्या है, जो स्पर्म है अपनी जो मोटिलिटी है उसको मेंटेन नहीं कर पाएगा बॉडी में, और ये भी क्या, क्या है, एक नेचुरल मेथड होता है contraception का। फिर नेक्स्ट आ जाता है स्तनपान, ठीक है, या फिर ब्रेस्ट फीडिंग। इसको हम लैक्टेशनल एमेनोरिया या फिर ब्रेस्ट फीडिंग भी बोलेंगे। इसमें क्या होगा, हम मदर को प्रमोट करेंगे कि वह ब्रेस्ट फीडिंग करवाए। ब्रेस्ट फीडिंग के कारण क्या होगा, जो प्रो, प्रोलैक्टिन है उसका लेवल हाई होगा, जो क्या करेगा जी एन आर एच यानी कि गोनाडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन को डिक्रीज कर देगा, क्योंकि प्रोलैक्टिन का नेगेटिव फीडबैक होता है G N R G N R H में। और जी एन आर एच क्या करेगा, F S H follicular stimulating hormone और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को सप्रेस करेगा, जिसके कारण कंसेप्शन के चांस या फिर प्रेगनेंसी के चांस भी क्या है कम हो जाते हैं। ये कब तक होता है, चार से छः वीक के लिए। अब नेक्स्ट मेथड होता है कॉन्ट्रासेप्टिव्स का विड्रॉ या फिर कॉइटस इंटरप्शन, जिसको हम बाह्य स्खलन भी बोलते हैं। इसमें क्या करेंगे, जो मेल होता है ना वो इंटरकोर्स के जस्ट बाद अपने पेनिस को विड्रॉ कर देंगे, ठीक है। मतलब कि जो सीमन का इजेक्शन होता है ना वो नहीं करते, सिर्फ सेक्सुअल एक्टिविटी करेंगे और जब सीमन का सीमन निकलेगा या इंसेमिनेशन होगा उसको क्या है वजाइना से बाहर कर देंगे, तुरंत क्या है पेनिस को वजाइना से विड्रॉ कर देंगे। लेकिन जो नेचुरल मेथड होते हैं उसके बहुत ज़्यादा फेलियर के चांस होते हैं, क्योंकि एक तो इसमें स्ट्रॉन्ग विलिंग चाहिए होती है, ठीक है। तो क्या है, जो ह्यूमन बीइंग है वो अपने पे कंट्रोल या फिर मतलब नहीं रख पाता है, तो इस ठीक है। अब नेक्स्ट अगर हम हंड्रेड परसेंट सेफ मेथड की बात करें तो वो एब्सेंटिज्म ही होता है। एब्सेंटिज्म में क्या करते हैं हम, मतलब विड्रॉल मेथड, विड्रॉल भी बोल सकते हैं उसको, एब्सेंटिज्म या तो सेक्स ही नहीं करेंगे या फिर जो पेनिस है उसको विड्रॉल कर देंगे सेक्सुअल इंटरकोर्स के बाद और सीमन को वजाइना में इजेक्टेड नहीं करेंगे। अब नेक्स्ट आ जाता है बैरियर मेथड, जिसको रोधक मेथड भी बोलते हैं, ठीक है। अब ये मेल के लिए भी प्रेजेंट है और मेल और फीमेल दोनों के लिए प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। मेल कॉन्डम और female condom, diaphragm, vaginal sponge और वजाइनल रिंग्स के नाम से आते हैं। अगर बैरियर मेथड की बात करें तो इसको रोधक भी बोलते हैं। आपने मेल कॉन्डम बहुत ही ज़्यादा सुना होगा, ठीक है। वर्ल्ड वाइड यूज़ होता है और निरोध के नाम से ये अवेलेबल होता है। जो ये कॉन्डम होते हैं ये लेटेक्स के बने होते हैं और साथ में एक तो ये कॉन्ट्रासेप्टिव्स का काम करते ही करते, साथ में ये S T D, H I V, hepatitis जैसे जो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है उससे भी प्रोटेक्ट करते हैं। अगर इसके कॉन्डम होते हैं इसके फेलियर के चांस भी होते हैं। अगर ये क्या है टीयर हो जाए कि इंटरकोर्स के टाइम पे ही जो कॉन्डम होती है वो टीयर हो जाते हैं, तो उस टाइम पे क्या है इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज़ कर सकते हैं ओरल पिल सेवेंटी टू आवर के अंदर अंदर, जिससे क्या है अनवांटेड प्रेगनेंसी को प्रिवेंट किया जा सकता है।
ठीक है, अगर मेल और फीमेल कॉन्डम में कंपैरिजन करें तो जो मेल कॉन्डम होता है वो किसका बना होगा, लेटेक्स का, जबकि जो फीमेल कॉन्डम है वो पॉलीथाइन का बना होता है। इसमें सिर्फ एक ही रिंग होती है, ठीक है, इसमें दो रिंग होती है, एक तो आउटसाइड सर्वाइकल ओपनिंग के लिए और एक होता है इनसाइड, सॉरी ये इनसाइड सर्वाइकल ओपनिंग के लिए और आउटसाइड वजाइनल ओपनिंग के लिए। इसका पर्ल इंडेक्स दो से पंद्रह है, इसका पाँच से बीस है। तो यानी कि मोल जो मोर इफेक्टिव है वो कौन सा हुआ, male male condom easy to use है और इसमें क्या है, STD से प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। फिर आइडल कॉन्ट्रासेप्टिव भी हमारा कॉन्डम ही होता है क्योंकि एक तो बहुत ज़्यादा सस्ता और ईजिली अवेलेबल भी है। या आप देख सकते हो डायग्राम में कॉन्डम है, सर्वाइकल कप है और स्पॉन्ज है, वजाइनल स्पॉन्ज और स्पर्मसाइडल जेली है, ठीक है। डायग्राम में देख सकते हैं कि जो वेरी इफेक्टिव कौन सी है, इंट्रायूट्राइन डिवाइस और इम्प्लांट, और सिर्फ इफेक्टिव है हार्मोनल रिंग, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स और इंजेक्शन। और लीस्ट कौन से है, डायफ्राम हो गया, कॉन्डम हो गया, क्योंकि कॉन्डम क्या है, टीयरेबल है, ठीक है। और फिर जो ये ट्रैकिंग साइकिल है, मतलब कि एब्सेंटिज्म हो गया, नेचुरल मेथड स्पेशली, ये क्या है, लेस इफेक्टिव है क्योंकि इसमें ह्यूमन विल की बहुत ज़्यादा नीड होती है। अब नेक्स्ट आ जाता है आईयूडीज़, यानी कि इंट्रा यूट्राइन डिवाइस, जिसको हम अंतःगर्भाशय युक्ति भी बोलते हैं। इसमें क्या है, टू टाइप्स की आ जाती है, एक तो नॉन मेडिटेटेड और मेडिटेटेड। नॉन मेडिटेटेड मतलब जो औषधि रहित होती है, जिसमें औषधि नहीं होती, और मेडिटेटेड जो औषधि युक्त होती है, ठीक है। इसमें सबसे पहले आ जाती है Lippes loop, first generation IUDs बोलते हैं, जो 1965 में आ, आया था। ये क्या था, इसमें नायलॉन का थ्रेड था या एस शेप का होता था ये, ठीक है। और इसको क्या है, एज अ फॉरेन, मतलब ये क्या करता था, जो स्पर्म होता था उसको किल कर देता है एज अ फॉरेन बॉडी समझकर। इसके जो फेलियर रेट थे वो बहुत ज़्यादा थे, थ्री थ्री पॉइंट फाइव, तो इसलिए इसको ज़्यादा यूज़ नहीं किया गया। उसके बाद मेडिकेटेड या फिर जो मेडिटेटेड या फिर औषधि युक्त कॉन्ट्रासेप्टिव्स थे, आईयूडीज़ थी, वो कौन सी थी, copper T, second generation IUD थी। और हार्मोनल आईयूडी को हम थर्ड जनरेशन कॉपर टी भी बोलते हैं, ठीक है। क्यूटी आपने सुना होगा, क्यूटी करके एक कॉपर टी आती है जिसको हम सेकेंड जनरेशन के अंदर रखते हैं। और हार्मोनल आईयूडीज़ में एल एन जी ट्वेंटी जो आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, जिसको हम मिरेना भी बोलते हैं, ठीक है, या फिर प्रोजेस्ट्रेना भी बोलते हैं। इन दो नाम से ये प्रेजेंट है मार्केट में, ठीक है। अगर क्यूटी डिवाइस की बात करें तो ये क्या है, तांबे की बनी होती है, टी शेप की होती है, और ये क्या करती है, सी यू डबल प्लस को रिलीज़ करती है। जो काम क्या करता है, कॉपर, मतलब कॉपर क्या काम करेगा, जो स्पर्म है उसको किल कर देता है। इसके एग्जाम्पल कौन से है, क्यू टू टू ट्वेंटी बी और क्यू थ्री एटी ए, ठीक है। इनके वर्टिकल साइज़ होते हैं, मतलब साइज़ के अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें क्या है, कॉपर प्रेजेंट होता है जो स्पर्म को किल कर देता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा इफेक्टिव कॉपर टी कौन सी थी, सी यू थ्री एटी ए, ठीक है, जिसे हम जो मार्केट में किस नाम से प्रेजेंट है, पैरागार्ड के नाम से। और जो इसका यूजिंग पीरियड था ये क्या है, टेन ईयर्स के लिए इफेक्टिव है, मतलब कि आपने अगर एक बार लगाई है तो दस साल तक ये क्या है, अपना वर्क करेगी और हाईली इफेक्टिव भी है और सेफ भी है।
अगर हार्मोनल आईयूडीज़ की बात करें तो एल एन जी ट्वेंटी है, ठीक है, ये तीन से पाँच साल के लिए यूज़ करते हैं, इसको हम मेरिना भी बोलते हैं और फिफ्टी टू एम जी इसमें लिवनस्ट्रोन होता है, ठीक है। और उसके बाद आ जाते हैं प्रोजेस्ट्रेना, ये एक साल के लिए यूज़ होती है और इसमें भी क्या है, प्रोजेस्ट्रॉन प्रेजेंट होता है। जो एल एन जी होता है या फिर प्रोजेस्ट्रॉन होता है, इनका एक्शन क्या होता है, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, ये क्या करता है, जो एंडोमेट्रियल एनवायरनमेंट है उसको चेंज कर देता है, उसके कारण जो म्यूकस प्लग होगी वो बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी। अब थिक हो जाएगी तो स्पर्म की मोटिलिटी उसमें नहीं हो पाएगी, मतलब कि स्पर्म क्या है उसमें अपनी जो चलने की क्षमता है उसको खो देगा या कम कर देगा, जिसके कारण जो ओवुलेशन, जो फर्टिलाइजेशन है वो नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये क्या करता है, एक तो फर्टिलाइजेशन को इनिबिट कर देता है और दूसरा क्या है, इम्प्लांटेशन को भी इनिबिट कर देगा। अगर आइडल कॉन्ट्रासेप्टिव्स की बात करें, सॉरी आइडल कैंडिडेट की बात करें कि मतलब कौन से कैंडिडेट को कॉन्ट्रासेप्टिव यूज़ कर सकते हैं, पहला तो वो जिनका पहले से कोई बच्चा है, दूसरा किसी को अगर कोई एच आई वी इन्फेक्शन है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, वो भी आई आई यू डीज़ यूज़ कर सकते हैं। अब जो आई यू डीज़ है उसका मोस्ट कॉमन साइड इफ़ेक्ट क्या है, सबसे पहले तो इसमें पेन होता है इसको इंसर्ट करने में और थोड़ी सी ब्लीडिंग भी आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। और इसमें क्या है, जो आई यू डीज़ होते हैं उसके कारण एक इन्फेक्शन देखने को मिलता है जिसको हम एक्टिनोमाइसिस बोलते हैं, जिस जिसका जो पॉजिटिव एजेंट है वो gram positive gram negative bacteria है, ठीक है। इस मेथड आ जाता है हार्मोनल मेथड। हार्मोनल मेथड में हम ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन पिल्स को यूज़ करेंगे, ठीक है। इसमें क्या करते हैं हम, या तो इंजेक्शन के थ्रू या फिर पिल्स के थ्रू या फिर कोई भी स्पर्मिसाइडल है उसको यूज़ करते हैं जिसमें ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन होता है, ठीक है। ये क्या करेंगे, नेगेटिव फीडबैक दिखाएंगे सर्विक्स में और ये क्या करेंगे, जी एन आर एच यानी कि gonadotropin releasing hormone, follicular stimulating hormone और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन के लेवल को डिक्रीज कर देगा और ये क्या करेंगे, अनओवुलेशन को प्रमोट करेंगे, यानी कि ओवुलेशन नहीं होने देंगे। अब अगर हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव्स की क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसमें क्या है, ओरल पिल्स आती है, पेरेंटल यानी कि जो आईवी दी जाती है, ठीक है, और डिवाइसेस आ जाती है इसमें, ठीक है। डिवाइसेस में मैंने आपको पहले ही बता दिया, आई यू डी हो गया, वजाइनल रिंग, और इसमें एक ट्रांस ट्रांसडर्मल पैच भी आ जाता है। ओरल पिल्स में क्या है, multi combination pills, single pills आ जाती है, ठीक है। और जबकि पेरेंटल में कौन कौन सी आएगी, एक तो इंजेक्टेबल और इम्प्लांटेबल, ठीक है। इम्पैक्ट जो इंजेक्शन के थ्रू देंगे और जो क्या है हम इम्प्लांट कर सकते हैं। एक एक करके इनको डिस्कस करेंगे। अगर ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स मेथड की बात करें, यानी कि गोलियाँ आती है जो निरोध की पिल्स, ठीक है, इसमें क्या है, कॉम्बिनेशन पिल्स आती है जिस जो किस नाम से फेमस है, माला डी, जिसको हम प्रतिदिन लेते हैं, मतलब डेली एक गोली लेनी पड़ेगी। और ये पैकेट क्या है, तीन रुपये का पैकेट रहता है, ठीक है, तीन रुपये में आपको क्या है माला डी मिल जाती है। इसमें क्या है, ethyl oestradiol zero point three M G और D norgestrel zero point five M G present होता है कॉम्बिनेशन में, जो क्या है कॉन्ट्रासेप्टिव्स के लिए यूज़ की जा सकती है। और इसको यूज़ कैसे करते हैं, पहले ही दिन मेंस्ट्रुअल साइकिल के पहले दिन से इक्कीस दिन तक, यानी कि जो अनसेफ पीरियड होता है तब यूज़ करते हैं, ठीक है। और उसके बाद आ जाता है नेक्स्ट है माला एन। माला एन क्या है? माला एन जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहाँ पे माला एन फ्री में मिलती है, ठीक है। वहाँ पे सप्लाई में कौन से आता है? माला एन। इसमें भी क्या है, इथाइल ईस्ट्रीडियोल 0.3 एम जी और नॉरएथिस्ट्रॉन 0.5 एम जी कॉम्बिनेशन में रहता है। इसको भी क्या है, डेली ले सकते हैं। एक आपने मेरी सहेली के नाम से कॉन्ट्रासेप्टिव सुनी होगी जो हफ्ते में एक लेते हैं। ये किसने बनाई थी? Centre drug research institute of Lucknow ने, ठीक है। उसने क्या है, एक मेरी सहेली नाम से कॉन्ट्रासेप्टिव बनाई थी जिसको वीकली ले सकते हैं हम, ठीक है। कॉम्बिनेशन मेथड है या फिर कॉम्बिनेशन पिल्स हैं, उनके कुछ कॉन्ट्रासेप्टिव्स भी आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले तो इसमें क्या है, क्योंकि ये क्या करेगा, प्रोजेस्ट्रॉन और इस्ट्रेडियोल इसमें प्रेजेंट होता है, ये क्या करेगा, मिल्क प्रोडक्शन को सप्रेस कर देगा, जिसके कारण ब्रेस्ट फीडिंग में प्रॉब्लम आ सकती है और इससे क्या है, ब्रेस्ट कैंसर भी देखने को मिल सकता है। उसके बाद क्या था, कॉम्बिनेशन पिल्स एक छाया के नाम से गवर्नमेंट ने छाया के नाम से एक कॉन्ट्रासेप्टिव्स इन्वेंट की या फिर लॉन्च की, जो किसके लिए थी, ब्रेस्ट फीडिंग मदर के लिए, ठीक है। जो भी मदर ब्रेस्ट फीडिंग कराती है वो क्या है, छाया, जो वीकली लेनी पड़ती है। हार्मोन हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव्स आ जाते हैं डिप्पा, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं डिपोड मॉडिटरी प्रोजेस्ट्रॉन एसीटेट, ठीक है। इसमें क्या है, हम प्रोजेस्ट्रॉन दे देते हैं one one fifty M G injection form में, और ये क्या है, एवरी थ्री मंथ में देनी होती है, ठीक है। साइट इसकी क्या होगी, कहाँ पर देते हैं, I am deltoid muscles में, और जो ये जो डिप्पा मेथड है तीन मंथ के लिए इफेक्टिव होता है। फिर नेक्स्ट आ जाती है वजाइनल रिंग। वजाइनल रिंग क्या है, ये भी हार्मोनल मेथड होता है और सेल्फ एडमिनिस्ट्रेबल होता है। इसमें क्या है, दो जो वजाइना होती है वहाँ पे टू इंच के अंदर उसको इंसर्ट कर देते हैं। Two point seven M G इसमें इथाइल इस्ट्रीडियोल और eleven point seven M G progesterone होता है, और ये क्या है, एक मंथ के लिए इफेक्टिव होती है। जो वजाइनल स्पॉन्ज होते हैं, डिप्रेशन लाइक एक स्ट्रक्चर होता है, और उसको क्या है, वजाइना में इंसर्ट कर देते हैं। इसका जो इंसर्शन का टाइम होगा, मेंस्ट्रुएशन के फिफ्थ डे से इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और ये क्या है, तीन हफ्ते के लिए या फिर एक मंथ के लिए इफेक्टिव होता है। अब नेक्स्ट मेथड आ जाता है परमानेंट मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव, जिसको हम स्टेरिलाइजेशन भी बोलते हैं या फिर बाध्यकरण या नसबंदी भी बोलते हैं। अगर मेल की बात करें तो मेल में वसेक्टमी होता है, ठीक है। अगर फीमेल की बात करें तो उसमें ट्यूबेक्टमी यानी कि डिवाइनी उच्छेदन करते हैं। अगर ट्यूबेक्टमी की बात करें तो ट्यूबेक्टमी में क्या करेंगे, जो फेलोपियन ट्यूब होती है उसको कट करके फोल्ड कर देते हैं, ठीक है, जिससे क्या है, जो अंडाणु है वो गर्भाशय में नहीं पहुंच पाते। और जनरल एनेस्थीसिया देखिए हम क्या करते हैं, one centimetre piece of fallopian tube को कट कर देते हैं, एक सेंटीमीटर को, और उसको फोल्ड कर देते हैं। अब उसके बाद आ जाता है वेसेक्टमी। वेसेक्टमी में क्या करते हैं, जो वास डेफरेंस ट्यूब होती है उसको कट करेंगे और टाई कर देंगे। ये जनरल एनेस्थीसिया के अंडर परफॉर्म होता है। इसमें क्या करेंगे, जो वास डेफरेंस होती है उसको लाइगेट करके फोल्ड, लाइगेट मतलब कि उसको काट के और फोल्ड कर देंगे one centimetre of both vas deferens, ठीक है। एक बार डायग्राम में देख लो।
ये क्या है, इसमें वास डेफरेंस को टाई किया हुआ है और उसको फोल्ड कर दिया है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, फेलोपियन ट्यूब के जो फेलोपियन ट्यूब है फीमेल में, उसको भी कट करके लाइगेट कर दिया है, जिससे क्या है जो एग स्पर्म है या फिर ओवुलेटरी सेल है वो ट्रैवल ना हो। और यहाँ पे क्या है, स्पर्म का प्रोडक्शन तो होगा लेकिन स्पर्म क्या है आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे MTP एक्ट के बारे में या फिर MTP medical termination of pregnancy, सगर्भता या फिर सगर्भता का चिकित्सीय समाधान, ठीक है। मतलब एक हॉस्पिटल सेटिंग में प्रेगनेंसी को कैसे टर्मिनेट कर सकते हैं, ठीक है। ये इलीगल, पहले क्या था इलीगल था, लेकिन अब क्या है लीगल है ये under MTP medical termination pregnancy act के अंदर ये क्या है अब लीगल अबॉर्शन करवा सकते हैं। 1971 में ये लॉन्च हुआ था, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, अगर कोई भी जो प्रेगनेंसी वो मदर की हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है या फिर जो बेबी है उसको कोई कंजेनाइटल एबनॉर्मलिटी है, वो मेंटली फिट नहीं है, तो क्या है उस बेबी को टर्मिनेट करवा सकते हैं। या फिर कोई रेप विक्टिम है, वो अपनी जो प्रेगनेंसी उसको कंटिन्यू नहीं करना चाहती, तो लीगल MTP करवा सकते हैं अंडर द मेडिकल प्रैक्टिशनर। और MTP का टाइम कितना होता है, 24 वीक्स अकॉर्डिंग टू WHO 2020 में इसको 24 वीक कर दिया। उससे पहले 22 वीक तक ही MTP हो सकता था, लेकिन अब क्या है 24 वीक ऑफ प्रेगनेंसी तक MTP करवा सकते हैं, उसके बाद MTP नहीं करवा सकते।
Next will discuss the sexually transmitted disease, जिसको हम लैंगिक संचारित रोग या फिर STDs भी बोलते हैं। ये क्या होती है, एक कम्युनिकेबल डिजीज़ होती है जो सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के थ्रू थ्रू फैलती है, ठीक है। जब भी कोई पर्सन क्या है किसी इन्फेक्टेड पर्सन से के सेक्सुअली कांटेक्ट में आएगा, या फिर बोल सकते हैं कोई पर्सन होता है मल्टीपल सेक्स पार्टनर से के साथ सेक्स करता है, तो ये डिजीज़ होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। इसको हम साइलेंट इन्फेक्शन या फिर वंडर डिजीज़ भी बोलते हैं या फिर यौन संचारित रोग भी बोलते हैं। इसके एग्जाम्पल कौन-कौन से हैं, गोनेरिया हो गया, ठीक है, chlamydia, syphilis, genital herpes, genital warts, chancroid और HIV hepatitis, ठीक है। अब इसमें जो HIV हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बाकी को हम एक एक करके देख लेते हैं। अब फर्स्ट है गोनेरिया, ठीक है। गोनेरिया का जो पॉजिटिव एजेंट होता है वो निजेरिया गोनोकोकल बैक्टीरिया भी होता है, जो किसने इन्वेंट किया था, NALS निजेरिया ने, ठीक है। इसमें क्या-क्या लक्षण देखने को मिलेंगे आपको, वजाइनल डिस्चार्ज हो सकता है, जॉइंट पेन, इनफर्टिलिटी देखने को मिलेगी और बर्निंग सेंसेशन होगी यूरिनेशन के टाइम पे। जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ होती है वो आप प्रिवेंट कैसे करते हैं, सबसे पहले तो मल्टीपल सेक्स पार्टनर को अवॉइड करना है, ठीक है, और सेक्सुअल एक्टिविटी को भी क-, को भी कम करना है। अगर कोई भी पर्सन इन्फेक्टेड है तो उसको क्या है जितनी भी सेक्सुअल एक्टिविटी होगी वो अवॉइड करनी होगी, ठीक है। अगर इसके डायग्नोस की बात करें तो इसमें हम ग्राम स्टेनिंग बैक्टीरिया को स्टेन करते हैं, ठीक है, और पॉजिटिव एजेंट को आइडेंटिफाई करते हैं। इसके ट्रीटमेंट में हम ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक या फिर सल्फोनामाइड दे सकते हैं। फिर नेक्स्ट आ जाता है क्लेमाइडिया। क्लेमाइडिया का जो पॉजिटिव एजेंट है वो क्लेमाइडिया ट्राइकोमेटिस बैक्टीरिया है। इसमें साइन एंड सिम्टम्स आपको क्या देखने को मिलेंगे, एक तो पस आएगा यूरिन में, पेन होगा यूरिनेशन के टाइम पे और जलन होगी, ठीक है, यानी कि बर्निंग सेंसेशन प्रेजेंट होगी।
अब इसका जो डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन है इसमें क्या है, ब्लड एग्जामिनेशन, साथ में ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक दे सकते हैं, सल्फोनामाइड हो गया, पेनिसिलिन हो गया, ये सब दे सकते हैं। फिर है सिफिलिस। सिफिलिस का जो पॉजिटिव एजेंट है वो ट्रेपेनियम पैलिडम बैक्टीरिया है। इसमें क्या है, वजाइनल एरिया में या फिर जो फीमेल का सेक्स ऑर्गन हो गया या मेल का सेक्स ऑर्गन हो गया, वहाँ पे छोटे छोटे दाने या फिर मोल देखने को मिल सकते हैं, वाइट पैचेस देखने को मिलेंगे आपको गम में, ठीक है। और जो टीथ है ना उसमें भी वाइट वाइट से मार्क्स प्रेजेंट हो जाएंगे, जिसको हम हैचिनसन टीथ भी बोलते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट आ गया जेनाइटल वर्ड, जिसका पॉजिटिव एजेंट होता है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस। इसमें वाइट डिस्चार्ज होगा, बर्निंग होगी और स्वेलिंग प्रेजेंट होगी जेनाइटल एरिया में। और इसका जो डायग्नोस्टिक टेस्ट है वो क्या है, PCR, poly polymerase chain reaction test, ठीक है। फिर नेक्स्ट आ जाता है ट्राइकोमोनासिस, जिसको हम ट्राइकोमेटोसिस वजाइनलिस के कारण होता है। इसमें भी आपको बर्निंग सेंसेशन देखने को मिलेगी, स्वेलिंग, ग्रीनिश येलोइश डिस्चार्ज देखने को मिलेगा वजाइना में से। और इसका जो डायग्नोस्टिक टेस्ट होगा वो यूरिन टेस्ट होगा। और जो इनके ट्रीटमेंट होते हैं वो हम इसमें ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक दे सकते हैं। अगर पॉजिटिव एजेंट बैक्टीरिया है तो बैक्टीरियोस्टैटिक या फिर बैक्टीरियोसाइडल दे सकते हैं। और अगर वायरल कॉज है तो हम फिर एंटीवायरल चला सकते हैं, जिसमें हम जिसमें हम फ्लूकोनाजोल, क्लेमाइ क्लिंडामाइसिन, नियोमाइसिन दे सकते हैं। फिर नेक्स्ट आ जाता है हेपेटाइटिस बी, जिसका पॉजिटिव एजेंट क्या है, हेपेटाइटिस बी वायरस। इसमें साइन एंड सिम्टम्स आपको वीकनेस, फीवर, जॉइंटिस और बॉडी पेन देखने को मिलेगा, क्योंकि जो हेपेटाइटिस है वो हमारे लीवर को अफेक्ट करता है, ठीक है। लीवर में चिरोसिस हो जाएगा या फिर बोल सकते हैं लीवर है उसमें इन्फ्लामेशन या फिर इन्फेक्शन हो जाएगा, जिसके कारण जॉइंटिस हो सकता है, बिलीरुबिन का लेवल इंक्रीज हो जाएगा बॉडी में और डायरिया या फिर वॉमिटिंग के साइन प्रेजेंट होंगे, जिसके कारण वीकनेस हो सकता है, फीवर आ जाएगा और एब्डोमिनल पेन प्रेजेंट रहेगा। इसमें हम वायरल मार्कर को देख सकते हैं, जिसमें हम क्या है वायरल लोड को चेक करेंगे, साथ में यूरिन एग्जामिनेशन और ब्लड टेस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है कैनक्रॉइड, जिसका जो पॉजिटिव एजेंट है वो हीमोफिलस डुचेरिया है। इसमें वाइट डिस्चार्ज आपको देखने को मिल सकता है और जो प्राइवेट पार्ट है वहाँ पे घाव जैसा हो जाएगा या फिर बोल सकते हैं इंजरी टाइप की प्रेजेंट होंगी। इसमें हम एंटीजन एंटीबॉडी टेस्ट करते हैं। फिर नेक्स्ट आ जाता है जेनाइटल हर्पिस, जो जिसको हम किसिंग डिजीज़ भी बोलते हैं, जब क्योंकि ये क्या है ओरल सेक्स के कारण भी हो सकती है। फिर जो इसका पॉजिटिव एजेंट होता है, इसका causative agent herpes simplex virus, जो एक डीएनए वायरस होता है। इसमें एक्सिलरी नोड देखने को मिल सकते हैं और जो वजाइनल एरिया या फिर पेनिस एरिया है वहाँ पे छाले देखने को मिलेंगे। साथ में इसमें क्या है जो लिप्स होते हैं, लिप्स के कॉर्नर में चिलाइटिस भी देखने को मिलेगा, यानी कि जो लिप्स के कॉर्नर है वहाँ पे भी क्या है कटने लग जाएगा या फिर घाव जैसे हो जाएंगे, जिससे मुंह खुलने में भी दिक्कत होगी। इसलिए इसको हमने क्या बोला है किस, किसिंग डिजीज़, ठीक है। फिर जो इसमें डायग्नोस्टिक टेस्ट है वो क्या होता है, पीसीआर टेस्ट और साथ में एंटीजन टेस्ट कर सकते हैं। तो ये आपकी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ थी।
अब नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे इनफर्टिलिटी। इनफर्टिलिटी का मतलब क्या होता है? बाध्यता, मतलब कोई भी एलिजिबल कपल कंसीव नहीं कर पा रहा है, उस कंडीशन को हम इनफर्टिलिटी बोलेंगे। या फिर हम सिंपली बोल सकते हैं कि अगर कोई भी एलिजिबल कपल एक साल तक सेक्स करता है, ठीक है, विदाउट कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव्स मेथड यूज़ किए या फिर अनप्रोटेक्टिव सेक्स कर रहा है, लेकिन उसके बाद भी क्या है वो कंसीव, जो फीमेल है वो कंसीव नहीं कर पा रही है, तो इस कंडीशन को हम इनफर्टिलिटी या फिर बाध्यता बोल सकते हैं। ये मेल्स और फीमेल्स दोनों में प्रेजेंट हो सकते हैं क्योंकि जो इसके फैक्टर्स है वो दोनों को अफेक्ट करते हैं। पहला अगर मेल की बात करें तो कंजेनाइटल हो गया, फैमिली हिस्ट्री हो गई, या फिर वो बहुत टाइम से, प्रोलॉन्ग टाइम से स्टेरॉइड थेरेपी ले रहा है, बहुत ज़्यादा अल्कोहलिक है, स्मोकिंग करता है और ओवरवेट है, इस कंडीशन में मेल्स में इनफर्टिलिटी हो सकती है। साथ में एंड्रोजन का लेवल बहुत ज़्यादा इंक्रीज है, हार्मोनल कॉज भी होता है, एंड्रोजन और टेस्टोस्टेरोन है मेल हार्मोन, उनका हार्म-, उन हार्मोन का लेवल बहुत ज़्यादा कम है, उस कारण भी इनफर्टिलिटी देखने को मिल सकती है। अगर फीमेल की बात करें तो क्या है, फैमिली हिस्ट्री हो गई, एंडोमेट्रियोसिस मतलब कि एंडोमेट्रियल लेयर का कैंसर हो गया, पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ हो गई, ड्रग थेरेपी अगर वो बहुत ज़्यादा ड्रग्स ले रही है, स्टेरॉइड्स वगैरह ले रही है, तब ओबीज़ है, ओवरवेट है, ठीक है, और हार्मोनल इशू भी हो सकता है। एच सी जी का लेवल अगर बहुत ज़्यादा कम है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन, ठीक है, या फिर G N R H gonadotropin releasing hormone का लेवल भी कम है, जिसके कारण मेंसेस नहीं आएंगे और इनफर्टिलिटी रह सकती है। ये क्या आते हैं causes of infertility. Next discuss करेंगे कि इनका ट्रीटमेंट क्या होता है, ठीक है। इनफर्टिलिटी के ट्रीटमेंट के लिए हम A R Ts therapy use करते हैं, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, असिस्टिव रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी या फिर सहायक जनन प्रौद्योगिकी। इसके अंदर हम कौन-कौन से मेथड यूज़ करते हैं, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन जिसको आई वी एफ या फिर टेस्ट ट्यूब बेबी भी बोलते हैं, फिर इन विवो फर्टिलाइजेशन जिसको हम जीव निषेचन भी बोलते हैं, थर्ड आ जाता है गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र जिसको जी I F T भी बोलते हैं या फिर युग्मक फैलोपियन नलिका स्थानांतरण, और लास्ट आ जाता है, उसके बाद आ जाता है इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन जिसको अंतःकोशिकीय शुक्राणु निरीक्षण बोलते हैं, और लास्ट इसमें पढ़ेंगे हम अंतःगर्भाशय वीर्य सेचन या फिर इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन और आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, ठीक है। एक एक करके हम इन सबको डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है आई वी एफ। आई वी एफ का मतलब क्या होता है, इसमें क्या करेंगे हम मेल और फीमेल के सेक्स सेल, सेल्स को लेबोरेटरी कंडीशन में या फिर आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट में ट्यूब में ग्रो करवाएंगे, ठीक है, शरीर से बाहर। इस कंडीशन को हम क्या बोल देंगे, आई वी एफ या फिर इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। इसके दो मेथड्स आपको देखने को मिलेंगे, पहला है G I F T zygote intrafallopian transfer और दूसरा आ जाता है इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर जिसको आई यू टी भी बोलते हैं, ठीक है। जी I F में हम क्या करेंगे, जो जाइगोट होता है या ये या फिर युग्मजन, उसका आठ ब्लास्टोमेयर सेल, ठीक है, जब फैलोपियन ट्यूब का जो लास्ट स्ट्रक्चर होता है ब्लास्टोमेयर आठ सेल वाला भ्रूण, उसको क्या है भ्रूण वाला जो भ्रूण होता है उसको फेलोपियन ट्यूब में डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक है। पहले टेस्ट ट्यूब में हमने आठ सेल बनाई, उसके बाद उसको जो वो भ्रूण बनाया उसको डायरेक्टली फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफ़र कर दिया या फिर इम्प्लांट कर दिया। इस कंडीशन को हम जीआईएफ या फिर जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र बोलेंगे। फिर आईयूटी में क्या करते हैं, जो आठ ब्लास्टोमेयर के बाद की सेल्स होती है ना उसको सीधा, यानी कि हम बोल सकते हैं जो एम्ब्रियो होता है उसको सीधा यूट्राइन कैविटी या गर्भाशय में इम्प्लांट कर देते हैं। इस कंडीशन को हम इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफ़र भी बोलते हैं। डायग्राम ये क्या है, आईवीएफ का प्रोसेस है। इसमें सबसे पहले हमने डायग्नोस्टिक टेस्ट किया, फिर ओवेरियन स्टिमुलेशन करवाया। ओवेरियन स्टिमुलेशन का मतलब जो एग है उसको कैरी कर लिया। एग को कैरी करने के बाद हमने इस स्पर्म को रिटरवाइल किया, स्पर्म को कलेक्ट किया, उन दोनों का फर्टिलाइजेशन आर्टिफिशियल मीडियम में करवाया और जाके उस एम्ब्रियो को कहाँ पे यूट्रस में ट्रांसफ़र कर दिया। तो इस कंडीशन को हमने क्या बोला, आईवीएफ या फिर इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र, ठीक है। आप ये वाला डायग्राम में भी देख सकते हैं कि हमने क्या है आठ सेल वाले स्ट्रक्चर को डायरेक्टली कहाँ पे इंसर्ट कर दिया, यूट्रस में। तो ये क्या था, I I U T intra uterine transfer. अब नेक्स्ट आ जाता है इन विवो फर्टिलाइजेशन, जीव निषेचन, ठीक है। ये सिर्फ फीमेल्स में ही किया जाता है, ऐसी फीमेल्स जो सेक्स नहीं कर पाती है या फिर जो सेक्सुअल एक्टिविटी को मेंटेन नहीं कर पाती है उनमें यूज़ करेंगे। इससे इसमें हम क्या करेंगे, फीमेल के एग को कैरी करके उसको आउटसाइड में फर्ट जो मेल का स्पर्म है उसके साथ फर्टिलाइज कराएंगे और उसके बाद जो एम्ब्रियो बनेगा या फिर जो भी प्रोडक्ट बनेगा उसको सीधा कहाँ पे फीमेल यूट्राइन कैविटी में इम्प्लांट कर देंगे। नेक्स्ट आता है गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र, जिसको जी I F T भी बोलते हैं। ये ये उन वुमेन्स के लिए होते हैं जो एग नहीं प्रोड्यूस कर पाती। ऊपर वाली कंडीशन में क्या था, वो एग तो प्रोड्यूस कर रही थी लेकिन सेक्सुअल एक्टिविटी मेंटेन नहीं कर पा रही थी। लेकिन गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र में वो सेक्सुअल एक्टिविटी भी करते हैं लेकिन उसका क्या है, एग नहीं बन रहे होते हैं, ठीक है, या फिर एग प्रोड्यूस नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है, लेकिन वो फर्टाइल है। उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, जो डोनर मदर है सिर्फ उसके ओवम लेकर उसको फीमेल के स्पर्म के साथ फर्टाइल करवाते हैं और जो मदर होती है उसके वॉर्म में ट्रांसफ़र करवा देते हैं। तो इस कंडीशन को हम गैमेट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफ़र बोलते हैं। अब लास्ट जो कंडीशन है उस लास्ट जो मेथड है उसमें आ जाता है इंट्रा साइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन। ये इसमें हम क्या करते हैं, डायरेक्टली स्पर्म को इंजेक्शन फॉर्म में लेकर ओवम में इंजेक्ट कर देते हैं, ठीक है, फीमेल के ओवम में इंजेक्ट कर देते हैं और इससे क्या है, जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है वो हो जाता है, ठीक है, या बोल सकते हैं जो स्पर्म है वो डायरेक्टली ओवम में पहुंच जाते हैं। अब लास्ट आ जाता है इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन या फिर आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, ठीक है। ये उन मेंस के लिए यूज़ होता है जो क्या है, स्पर्म को प्रोड्यूस नहीं कर पाते या फिर स्पर्म बहुत कम मात्रा में होते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं कि जो मेल होता है उसके स्पर्म की जो क्वालिटी होती है, क्वांटिटी होती है, वो बहुत ज़्यादा पुअर होती है, वो फीमेल को इनफर्टाइल करने के लिए कैपेबल नहीं होते हैं। तो हम कौन सा मेथड यूज़ करेंगे, इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन। इसमें हम जो स्पर्म है बहुत ज़्यादा कम मात्रा में भी हो सकता है, वो फादर से हमने डोनर फादर से या फिर जो पेरेंट फादर है उनसे स्पर्म को लिया, उसको आर्टिफिशियली कहाँ इंजेक्टेड कर देंगे, फीमेल वजाइना में, ठीक है। और इसके कारण क्या है, जो फीमेल है उसमें
फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस हो जाएगा और जो एम्ब्रियो है वो कहाँ पे चल जाएगा, फेलोपियन ट्यूब, और फेलोपियन ट्यूब से यूट्रस में, ठीक है। तो इस कंडीशन को हमने क्या बोला है, इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन या फिर आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन।
ये आप डायग्राम में देख सकते हैं गिफ्ट, इसमें क्या है, आर्टिफिशियल स्पर्म और जो ओवम है उसका फर्टिलाइजेशन करवाया और उसके बाद उसको क्या है, फेलोपियन ट्यूब में इम्प्लांट कर दिया, ठीक है। ये क्या है, गिफ्ट का एग्जाम्पल है। तो यहाँ क्या है आपका आज ह्यूमन रिप्रोडक्शन और ह्यूमन रिप्रोडक्टिव डिजीज़ का जो टॉपिक है कंप्लीट हो जाता है। अब नेक्स्ट क्लास हम डीएनए की करेंगे या इनहेरिटेंस पे पढ़ेंगे। Thank you class.